Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे थे रीति रिवाज, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में जन्म संबंधी रीति रिवाज को पढ़ लिया है। तो आप लोगों ने अच्छे से उसको देखा होगा, दो तीन बार जो है वीडियो को देखेंगे, नोट्स को पढ़ेंगे तो आपको ये चीजें जो है वो बिल्कुल आसान हो जाएँगी। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे विवाह संबंधी रीति रिवाज। तो देखिए तीन स्टेप होते हैं मनुष्य के जीवन के जो रीति रिवाज चलते हैं। एक जन्म संबंधी रीति रिवाज हो गए, दूसरा विवाह संबंधी रीति रिवाज हो गए और तीसरा मृत्यु संबंधी रीति रिवाज। ठीक है, तो ये रीति रिवाज जो हैं वो आप लोगों ने देखे भी होंगे, चाहे वो जन्म से संबंधित हो चाहे वो विवाह से संबंधित हो। तो यहाँ पर अब हम पढ़ेंगे विवाह संबंधी रीति रिवाज। तो सबसे पहले आता है सगाई। तो जिनका विवाह हो चुका है, शादी हो चुकी है, वो लोग जानते हैं कि सगाई के वक्त क्या किया जाता है, किस तरीके से ये रस्म जो है वो निभाई जाती है। और कई लोग तो ऐसे भी होते हैं जिनको दूसरों की शादी विवाह में जाना, वहाँ की रीति रिवाज फंक्शन को अटेंड करना उनको बेहद पसंद होता है, तो वो लोग भी विवाह संबंधी रीति रिवाज के बारे में जानते हैं। तो देखिए सगाई, सगाई क्या होती है? सगाई का अर्थ होता है रिश्ता पक्का हो जाना, यानी कि एक लड़का और लड़की जो है वो विवाह के बंधन में बंध जाएँगे, ऐसा जो है रिश्ता जो है वो पक्का कर लिया जाता है। इसके लिए जो वधू पक्ष के जो लोग होते हैं वह वर पक्ष के यहाँ पर जाकर उनको नारियल बतासा वगैरह देते हैं और इससे ये मान लिया जाता है कि हाँ अब रिश्ता पक्का हो चुका है। ठीक है, लेकिन आजकल जो है सगाई जो है किस तरीके से होती है कि लड़का लड़की जो है वो एक दूसरे को जो रिंग पहनाते हैं, जब समझा जाता है कि सगाई हो चुकी है। ठीक है, लेकिन यहाँ रीति रिवाज जो हम वो पढ़ रहे हैं वह पहले से चले आ रहे उन रीति रिवाजों को हम देखने वाले हैं। तो जो नारियल है वही लड़के के हाथ में रख दिया जाता था, तो उससे ये पता चलता है कि हाँ अब सगाई हो चुकी है और इसके आगे की जो प्रक्रिया है अब वो की जाएगी। नेक्स्ट देखिए टीका। तो टीका क्या होता है? टीका यानी तिलक करना। तो जो लड़का होता है, वर होता है, उसको चौकी पर बैठाकर उसका तिलक या टीका किया जाता है, समारोह किया जाता है, सभी लोगों को, सगे संबंधियों को, रिश्तेदार को, सभी को इनवाइट किया जाता है। ठीक है, और जो लड़का होता है उसके हाथ में कुछ पैसे वगैरह, धन वगैरह, जो भी जिस तरीके से बात हो चुकी होती है उस तरीके से उसके हाथ में दिया जाता है कि टीके के वक्त जो है वही तीन लाख या फिर पांच लाख रुपए जो है उसके हाथ में दिया जाता है। ये एक भेंट स्वरूप होता था पहले, लेकिन वर्तमान में क्या हो रहा है, ये एक तरीके की डिमांड है।
ठीक है, एक तरीके के ये सोचिए कि जो लड़के वाले हैं वो क्या करते हैं कि वो दहेज के तौर पर मांगते हैं, तो उनको टुकड़ों में दिया जाता है धन। तो यहाँ पर टीके के वक्त भी कुछ भेंट जो है वो दी जाती है। पहले वो भेंट होती थी, लेकिन अब तो आप सभी जानते हैं। इसके बाद क्या होता है कि लगन पत्रिका जो है लड़की पक्ष से लड़के के यहाँ विवाह की तिथि निश्चित होने पर भेजी जाती है। तो यहाँ पर जो सबसे पहले जो लगन पत्रिका है वह लड़की पक्ष के यहाँ से लड़के के यहाँ पर भेजी जाती है। डिसाइड किया जाता है कि विवाह की तिथि यह है, निश्चित हो चुकी है। नेक्स्ट स्टेप देखिए, चिकनी कोथली यानी बरी पड़ली। अब ये क्या होता है, अब देखिए इसके बारे में आपने नहीं सुना होगा, लेकिन कार्य जो है वो आपने सुना होगा, शब्द आपने नहीं सुना होगा। तो याद रखना है इस चीज को, क्योंकि एग्जाम में ऐसी ही चीजें पूछी जाती हैं। एग्जामिनर जो है ध्यान भटकाने के लिए ऐसे ही वर्ड जो है वो सामने रखता है। लग-, लड़की के ससुराल पक्ष द्वारा कुछ आभूषण वस्त्र लड़की के लिए बनवाते हैं, जो कि विवाह से पूर्व होता है। तो देखिए जो, अ, लड़की के जो ससुराल वाले होते हैं वह कुछ आभूषण जो है जेवर वगैरह बनवाते हैं, कपड़े बनवाते हैं, जो कि विवाह के मंडप पर लड़की जो है पहनती है। ठीक है, तो यही होता है चिकनी कोथली, जो कि विवाह से पूर्व होता है। और अभी जो चल रहा है वर्तमान में वो किस तरीके से कि लड़की को ही बुला लिया जाता है और ससुराल पक्ष वाले बुलाते हैं और लड़की के अकॉर्डिंग यानी उसके हिसाब से ही सारा जो आभूषण है, वस्त्र जो है वह डिसाइड होता है। ठीक है, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले क्या होता था कि पहले जो है ससुराल पक्ष वाले जो है वो जाते थे, आभूषण और वस्त्र जो है वह अपने हिसाब से खरीदते थे और लड़की के यहाँ पर भेज देते थे और विवाह के अवसर पर जो लड़की है वह उन्हीं वस्त्रों को, उन्हीं आभूषणों को धारण करती थी। ठीक है, और आजकल तो लड़की या लड़के की पसंद का ही सारा काम किया जाता है। नेक्स्ट देखिए फोर्थ नंबर पर है विवाह संबंधी रीति रिवाज इकताई। शादी के कपड़ों का नाप लेने जो दर्जी आता है उसका तिलक किया जाता है। ठीक है, तो क्या चलता था पुराने टाइम में, इकताई यानी क्या होता था कि एक दर्जी जो है वह शादी के कपड़ों का नाप लेने के लिए आता था। ठीक है, और देखिए कितना सम्मान जो है उस वक्त दर्जी का भी होता था। एक दर्जी का जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है तिलक किया जाता था, सम्मान किया जाता था। देखिए पहले और आज में बहुत अंतर है। ठीक है, पहले जो है हर छोटे से जो व्यक्ति होते थे, नाई होता था, दर्जी होता था, पंडित होते थे, इनका हद से ज्यादा सम्मान होता था। ठीक है, यहाँ तक कि जो शादी ब्याह पर जो घोड़ी पर चढ़ता था, जो दूल्हा तो उस जो घोड़ी वाला होता था उसका भी इसी तरीके से सम्मान किया जाता था जैसे दर्जी का होता था, ठीक है? यानी कि उस वक्त जो है सम्मान जो है वह बहुत ज़्यादा किया जाता था। वर्तमान में नहीं है, देखिए शादी के कपड़ों का नाप लेने के लिए दर्जी जो है वह गाँव में तो आते होंगे और ये चल रहा होगा ये परंपरा, लेकिन जो शहर है वहाँ पर ऐसी चीज़ें अभी नहीं होती हैं। जो लड़का है वह स्वयं ही शादी के कपड़ों का नाप देने के लिए जो है वह खुद ही जाता है, ठीक है? लेकिन हमें एग्ज़ाम जो है क्लियर करना है तो हमें तो ये याद रखना पड़ेगा कि इकताई जो है वह क्या है कि शादी के कपड़ों का नाप लेने जो दर्जी आता है उसका तिलक किया जाता है, तो उसी रीति रिवाज को कहते हैं इकताई। नेक्स्ट देखें भात नौतना। तो भात नौतना ये शब्द सभी जानते हैं कि भात नौतना क्या होता है। पियर पक्ष को न्योता देना। तो यहाँ पर जो लड़के की माँ होती है वह अपने पीहर वालों को न्योता देने जाती है कि विवाह के अवसर पर जो उनके पीहर वाले हैं वो आएँगे और भात भरने आएँगे, ठीक है। तो पीहर पक्ष वालों को न्योता देना ही भात नौतना कहलाता है। तो इस अवसर पर वहाँ जो है गाना बजाना जो है वह भी किया जाता है और भात लेकर फिर न्योतने के बाद ही भात लेकर जो है विवाह के अवसर पर जो है इनके पीहर वाले जो है आते हैं। तो ये चीज आप सभी जानते हो। उसके बाद देखिए भात भरना, भात नौतना यानी कि इनवाइट करना, उसके बाद भात भरना। तो उसके बाद जो पीहर पक्ष वाले हैं वह विवाह में भात लेकर आते हैं। तो भात के रूप में कई लोग जो हैं वो जो यहाँ पर ससुराल पक्ष में यानी कि जो लड़के की जो माँ है उसके ससुराल में यहाँ आकर चाहे वो है भात के रूप में पूरे गांव वालों को बर्तन बांटें या फिर जो है कपड़े जो हैं वह दे दिए जाएं, ठीक है। इस तरीके से जो है कुछ ना कुछ जो है वो लेकर आते हैं। और स्पेशली जो दूल्हा होता है तो उसके लिए जो है वह विशेष तौर पर जो है वो कपड़े या फिर कोई भी कुछ लोग जो है वो आभूषण भी लेके आते हैं, ठीक है। बड़ी से बड़ी चीज जो है वह भी देना चाहते हैं तो भेंट स्वरूप जो है वह लेकर आते हैं, जिसे सभी को स्वीकार करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए भात मीठा करना। अब ये भात मीठा करना क्या होता है कि विवाह जो है वो पूरा हो गया है, विवाह संपन्न हो गया है, तो दोबारा से जो माँ है लड़के की वह मायके जाती है और अपने मायके वालों का मुंह मीठा करवाती है कि विवाह जो है वो बहुत अच्छे तरीके से संपन्न हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले तो पीहर वालों को इनवाइट किया गया और उसके बाद पीहर वाले आते हैं भात लेकर। उसके बाद जो है वो भात मीठा करने के लिए माँ जो है वह अपने पीहर जाती है, ठीक है। तो ये तीनों ही वर्ड जो हैं वो आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। भात नौतना, ये तो सिंपल सी बात है कि न्योता देना, इनवाइट करना, भात भरना यानी कि आना और यहाँ पर भात लेकर आना और फिर सभी को भेंट स्वरूप देना। और भात मीठा करना, मीठे से यही कि विवाह में बहुत सारी मिठाइयाँ बनी थी और अब वह मिठाई लेकर ही अपने मायके वालों का मुंह जो है वो मीठा करने के लिए माँ जो है वो अपने मायके जाती है, ठीक है। ऐसे आप ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, बान बैठना। तो विवाह संबंधी रीति रिवाज में बान बैठना क्या होता है? लगन पत्रिका पहुंचने के बाद, लगन पत्रिका पहुंचने के बाद वर या वधू के हल्दी का घोल लगाना, इसे पीठी करना भी कहते हैं। ध्यान में रखें ये शब्द, पीठी करना क्या होता है, यानी जब बान बैठ जाता है तो कहते हैं कि जब बान बैठ जाता है तो लड़का या लड़की जो है उसको कहा जाता है कि अब उसका घर से निकलना जो है वह निषेध है, वह अब घर से ना निकले। लेकिन अभी अगर देखा जाए तो आजकल कोई नहीं मानता है। आप खुद ही देख लीजिए कि वर हो चाहे वधू हो, शादी जब होती है उससे पहले भी उनको कहाँ जाना होता है, ब्यूटी पार्लर जाना होता है। एक दुल्हन जो है वो ब्यूटी पार्लर तो जाती ही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए परंपरा क्या है, बान बैठना यानी जैसे ही लगन पत्रिका जो है लड़की वालों के यहाँ से सबसे पहले लड़के वालों के यहाँ पहुंचती है, ठीक है। तो उसके बाद जो है वर या वधू के हल्दी का घोल जो है वह लग जाता है और ये कहते हैं कि भाई हल्दी का घोल जो है वो लग गया है तो अब भूत पिशाच जो है वह जो है दूल्हा दुल्हन के पीछे ना लग जाए या कोई बुरी जो है जो भी होती है वो ना लग जाए, तो इस वजह से उनका घर से बाहर निकलना जो है वह सही नहीं है। तो बान बैठना को पीठी करना भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नाइन नंबर पर है बनोला, बनोरा या बनौरी, ठीक है। चाहे बनोला बोलो, बनोरा या बनौरी बोलो। तो भाई बंधु रिश्तेदार वर वधु को निमंत्रित करके खाना खिलाते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो वर वधु है तो उन्हीं के रिश्तेदार जो होते हैं, वर पक्ष की यहाँ से वर को और वधु पक्ष के यहाँ से वधु को खाने के लिए बुलाया जाता है, ठीक है। तो उनके साथ साथ में उनके घर वाले जो हैं वह भी बुलाए जाते हैं। यहाँ तक कि जो माँ होती है तो माँ जो है वह नहीं जाती है, इसके अलावा जो भी घर के मेंबर होते हैं वह भी उनके साथ जो है खाने के लिए जाते हैं। जैसे कि किसी की जो है वो बुआ हो गई, वह बुलाती हैं कि आज जो है वो हमारे यहाँ पर बिनौरा है, ठीक है, बिनौरा या बनौरा। तो यहाँ पर जो है खाना वगैरह यहीं पर होगा, वधू यहीं पर आएगी या वर यहीं पर आएगा, खाना वगैरह खाएंगे यहाँ पर। और यहाँ से जो है जो है ढोल लेकर जो है यहाँ से दोबारा अपने घर वापस पहुंचाकर उनको आया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, गणपति पूजा। विवाह से एक दो दिन पूर्व घर में गणेश जी की पूजा की जाती है। तो हमें पता है कि गणेश जी जो हैं, हमने देखा है कि जो कार्ड होते हैं शादी ब्याह के, तो वहाँ पर किसकी जो है फोटो लगी होती है, तो गणेश जी की ही लगी होती है। कोई भी कार्य करते हैं उससे पहले गणेश जी को नमन करते हैं। तो गणपति पूजा जो है वो विवाह से एक दो दिन पहले जो है घर में की जाती है। नेक्स्ट देखिए, बिंदोली या बिंदोरी। तो विवाह से एक दो दिन पूर्व वर वधु की बिंदोली निकाली जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ जिस घर में वर या वधु रहते हैं तो वहाँ से बिंदौली जो है निकाली जाती है। रिश्तेदार वगैरह सभी जो हैं एक जगह से घोड़ी पर बैठाकर या फिर कई लोग क्या करते हैं कि बाइक पर ही बिठा लेते हैं और एक जगह से मतलब अपने घर से जो है निकल कर और पूरे एरिए में घूम कर और फिर वापस जो है वो घर पर आते हैं। तो इसे कहते हैं बिंदौली या बिंदौरी, ठीक है। कई लोग जो है वो कार में जो वधु होती है उसको बिठा देते हैं, वर को बिठा देते हैं और वह अपने घर से निकल कर उसी तरीके से ढोल के साथ जो है वो वापस अपने घर वापस आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कांकन डोरा। कांकन डोरा क्या होता है? विवाह से दो दिन पहले वर के दाहिने हाथ में, ठीक है, सीधे हाथ में कांकन डोरा बांधा जाता है। तो कांकन डोरा जो है वो किसका बंधा होता है? जो मोली होती है उसको ही अच्छे तरीके से समेट कर और कांकन डोरा जो है वो बनाया जाता है, ठीक है। तो दाहिने हाथ में कांकन डोरा बांधा जाता है विवाह से दो दिन पहले और वहीं पर दूसरा कांकन डोरा जो है वह भी बनाया जाता है और वह वधू के लिए बरी पडला के साथ में भेजा जाता है, जिसे वधू के हाथ पर बांधा जाता है। तो बरी पडली या बरी पडला जो है वो क्या है? मैंने आपको बताया था कि लड़की के ससुराल पक्ष द्वारा कुछ आभूषण वस्त्र जो है लड़की के लिए बनवाते हैं, तो उसी के साथ जो है वधू के लिए कांकन डोरा जो है वह भी भेजा जाता है, ठीक है, जिसे वधू के हाथ में बांधा जाता है। तो ये होता है कांकन डोरा। तो जिनकी शादी हो गई है वो तो जानते हैं कांकन डोरा क्या होता है, उनके हाथों में बंधा हुआ होगा। नेक्स्ट देखिए, मोड़ बांधना। विवाह के दिन वर को कुल देव के समक्ष चौकी पर बिठाकर पूजन कराते हैं। तो अभी देखिए, अभी जो है कुल देवता की पूजा होती है, ठीक है। शादी पर सुनते हैं कि जो वर होता है वह भी देवता का ही रूप माना जाता है और वधू जो होती है वह देवी का रूप मानी जाती है, ठीक है। तो उनकी जो है सभी लोग जो है पैर वगैरह जो है वो धोकर पूजा भी करते हैं, आपने देखा होगा। लेकिन विवाह के दिन जो है सबसे पहले वर जो है कुल देव जो होते हैं तो उनके समक्ष चौकी पर बैठते हैं और उनका पूजन करते हैं। सबसे पहले गणेश जी जो है उनकी पूजा होती है, उसके बाद घर के जो कुल देवता होते हैं उनकी पूजा की जाती है और यह सब जो है उस वर के द्वारा या वधु के द्वारा की जाती है। तो इसे क्या कहते हैं? इसे मोड़ बांधना कहते हैं। फिर देखिए 14 नंबर पर है बारात। तो बारात जो है वो सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है बारात क्या होता है, जहाँ पर दूल्हा जो है घोड़ी पर बैठकर चल रहा होता है और उसके जो सगे संबंधी होते हैं, दोस्त होते हैं, वो सभी जो है वो नाचते हुए कूदते हुए जो है वधू के यहाँ पर जाते हैं, ठीक है। अगला देखिए सामेला। सामेला या ठुमाव। तो ये क्या होता है? बारात पहुँचने पर वधू पक्ष द्वारा वर व बारातियों का स्वागत किया जाता है, ठीक है। तो सामेला या ठुमाव क्या होता है कि जैसे ही बारात जो है वह पहुँच जाती है तो वधू पक्ष वाले जो हैं स्वागत करते हैं, जो सगे संबंधी होते हैं, जो दोस्त होते हैं दूल्हे के स्पेशली उनका जो है वह अच्छे तरीके से स्वागत किया जाता है और बाकी जो बाराती होते हैं उनका भी अच्छे से स्वागत करते हैं। लेकिन सबसे ज्यादा ध्यान जो है वह दूल्हे के दोस्तों का होता है। नेक्स्ट देखिए फेरे। तो फेरे क्या होते हैं? फेरे जिसमें जो वर है वधु है एक दूसरे का जो हाथ पकड़कर जो है आ, साथ जो है वह जो है अग्नि के जो है चारों तरफ जो है वह घूमते हैं और वचन वगैरह लिए जाते हैं कि भाई मैं जो है तुम्हारा पूरे जीवन भर जो है साथ निभाऊँगा। इसी तरीके से जो पंडित होते हैं वह वधु से भी यही कहते हैं कि तुम भी इनका जो है वह अच्छे तरीके से जो है साथ निभाओगी, हर कार्य में जो है इनका साथ दोगी और एक दूसरे के विश्वास पर सारे कार्य करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पहरावणी। तो पहरावणी क्या होता है? एक तरीके से कुछ भेंट देना। जैसे हम सुनते हैं कि उनके विवाह में हम गए थे तो हमें ये चीज जो है वो पहरावणी के रूप में मिली थी, या हम उनके रिटायरमेंट में गए थे तो वहाँ हमें ये चीज पहरावणी के रूप में मिली थी। तो बारात विदा करते समय बारातियों को वधू पक्ष की ओर से भेंट देना। तो उस भेंट में वह कुछ भी दे सकते हैं, चाहे वह एक बॉक्स जो है इस तरीके से सौ पीस जो है वह दे दिया जाए या कोई वस्त्र वगैरह वह दे दिया जाए। और जब बारात जो है वह वापस जो है वो अपने घर पहुँचती है तो वहां पर पूछा भी जाता है महिलाओं के द्वारा कि तुम्हें जो है बारातियों को वहां पर क्या मिला, ठीक है, भेंट स्वरूप तुम्हें क्या दिया गया। तो कोई भी बारात जो है वह खाली हाथ तो नहीं जाती है, जिसके जितनी समझ होती है उस हिसाब से जो वधू पक्ष के लोग जो है वह कार्य करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, गोना या मुकलावा। अब गोना और मुकलावा, गोना तो पता है आपको कि गोना क्या होता है, मुकलावा जो है वह भी इसे ही कहते हैं। अब क्या होता था कि पहले जो है जो बाल विवाह होते थे, ठीक है, बचपन में ही शादी हो जाती थी, तो चार या पाँच सालों तक या छह सालों तक भी जो है लड़की का गोना नहीं किया जाता था कि लड़की जो है वो हमारी अभी छोटी है। मान लीजिए किसी की लड़की जो है उसके सात साल में जो है वो शादी हो गई है, तो अब वह इतनी छोटी है कि वह ससुराल में जाकर इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदारी नहीं संभाल सकती है। तो लड़की वाले जो हैं वह लड़की को यहीं पर रखते हैं मायके में। लेकिन जैसे ही उसकी उम्र हो जाती है सोलह सत्रह साल या अठारह साल, ठीक है, उस वक्त तो गाँव वाले जो हैं वह बोलने लग जाते हैं या घर वाले भी बोलने लग जाते हैं कि अब हमें तो इसका क्या करना चाहिए, मुकलावा करना चाहिए, गौना करना चाहिए, ठीक है। तो ये भी एक तरीके का क्या है, रीति रिवाज है। और आजकल क्या होता है, आजकल शादी हो जाती है, उसके एक दिन जो है वह ससुराल में रहती है लड़की और उसे वापस जो है बुला लिया जाता है और ससुराल पक्ष वाले जो हैं वह अपनी वधू को वापस लेने आते हैं, उसी को कहते हैं गौना। नेक्स्ट देखें बडार। बडार का अर्थ है सामूहिक प्रीति भोज। वर पक्ष के द्वारा विवाह के दूसरे दिन दिया जाता है, ठीक है। वडार क्या होता है, सामूहिक प्रतिभोज होता है। वर और वधू जो है उनकी ये समझिए कि सामूहिक तौर पर जो है वो मुँह दिखाई होती है, तो उस वक्त जो है वर पक्ष के यहाँ से क्या दिया जाता है, सामूहिक प्रीति भोज दिया जाता है। सभी लोग आमंत्रित होते हैं, सभी को पता लग जाता है कि हाँ अब वधू आ गई है, तो दूसरे दिन जो है वो सभी को खुशी के मौके पर प्रतिभोज दिया जाता है। नेक्स्ट देखिए, विवाह के संबंध में ही एक शब्द है बिनोटा, ठीक है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो दूल्हा या दुल्हन जो है जो जूती पहनती है विवाह के अवसर पर तो उसे बिनोटा कहा जाता है। उन जूतियों को क्या कहा जाता है, बिनोटा। नेक्स्ट देखें जुआ छवि। अब देखिए ये एक विवाह के अवसर पर एक गेम होता है, आपने भी खेला होगा जिन जिनकी शादी हुई है और जिनकी नहीं भी हुई है उन्होंने देखा भी होगा कि एक परात में जो है वो छाछ भर लेते हैं। छाछ भरने के बाद उसमें चांदी का छल्ला या सिक्का जो है वह डाला जाता है और वर या वधू उन दोनों को कहा जाता है कि अब इसमें से जो है चांदी का छल्ला या सिक्का जो है वह ढूंढे। उस परात में चांदी के छल्ले जैसे और भी छल्ले जो है डाले जाते हैं, क्योंकि उन्हें केवल वही छल्ला ढूंढना है जो कि उन्हें दिखाया गया है कि यही चांदी का छल्ला ढूंढे। और कहते हैं कि दोनों जो है उसको ढूँढने में लगते हैं और जो भी उसको ढूंढ कर निकाल लेता है तो यह माना जाता है कि जीवन भर जो है अब इसकी ही चलेगी। तो ये एक हँसी मजाक जो है वह किया जाता है, यह एक खेल जो है वह खेला जाता है विवाह के बाद में जब वधू जो है वह घर पर आ जाती है।
22 पर देखिए हथलेवो। हथलेवो यानी वर के हाथ में वधु का हाथ रखकर कपड़े से बांधना। तो इस तरीके का रीति रिवाज जो है वह भी होता है। हथ यानी कि हाथ लेवो, ठीक है, एक दूसरे का हाथ जो है वह कपड़े से बाँध दिया जाता है। हथ बोलड़ो, ये क्या था? हथ लेवो, यहाँ है हथ बोलड़ो, वधु को पहली बार देखने के लिए जाना, एक तरीके से समझिए मुँह दिखाई। तो जो महिलाएँ होती हैं वह देखने जाती हैं कि हाँ भाई वहाँ की जो है वो नई दुल्हन आई है, उसे तो हम देखने जाएँगे। देखते हैं और उसके बाद उनके हाथ में जो है, वधु के हाथ में कुछ ना कुछ जो है वह रखते हैं, ठीक है, कुछ जो है पैसे वगैरह या गिफ्ट वगैरह जो है वह उसको दिया जाता है। तो उस वधु से परिचय लिया जाता है कि आप कैसा लगा ससुराल तुम्हें, इस तरीके की महिलाएँ जो है वो बात वगैरह करती हैं, ठीक है। यानी हथ बोलड़ो क्या है? मुँह दिखाई करना, ठीक है। अब एग्जाम में देखिए इस तरीके का क्वेश्चन जो है वो बन जाएगा कि आपके लिए चार ऑप्शन दे दिए जाएँगे, जिसमें दो ऑप्शन आपको ये मिलेंगे, हथ लेवो या हथ बोलड़ो, ठीक है। तो आपको टिक किस पर करना है? हथ बोलड़ो पर टिक करना है, ठीक है, कि वधु को पहली बार देखने के लिए जाना क्या कहलाता है? हथ बोलड़ो कहलाता है। उसके बाद देखिए साता। साता यानी विवाह में सगुन के तौर पर सात सुपारी दिया जाना। तो सात सुपारी जो है वह दी जाती हैं। और सात सुपारी जो है कई बार आपने देखा होगा कि चांदी की जो सुपारी है वह बनती है, ठीक है। तो सगुन के तौर पर सात सुपारी को देना ये क्या कहलाता है? ये साता कहलाता है। सात सुपारी क्या कहलाता है? साता कहलाता है। तो यहाँ पर हमने विवाह संबंधी जो रीति रिवाज हैं वो सभी हमने अच्छे से देख लिए हैं। तो आपको विवाह संबंधी रीति रिवाज तो बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे और मजा भी आया होगा, क्योंकि मजा हमें वहीं पर आता है जहाँ हमें बहुत सारी चीजों की जानकारी पहले से ही रहती है। चलिए नेक्स्ट देखिए, जो थर्ड नंबर पर रीति रिवाज जो स्टेप है वह है मृत्यु होने पर किए जाने वाले रीति रिवाज। तो इसमें सबसे पहले है बैकुंठी। लकड़ी की सैया जिस पर मृतक व्यक्ति को शमशान घाट तक ले जाया जाता है तो उसे कहते हैं बैकुंठी, ठीक है। ध्यान में रखना है इस शब्द को कि बैकुंठी जो है वह क्या कहलाती है? लकड़ी की वो सैया जिस पर जो भी व्यक्ति मर जाता है, जो मृतक होता है, उसके शरीर को लिटाया जाता है उस सैया पर और उसे शमशान घाट तक ले जाया जाता है, ठीक है। तो यह होता है बैकुंठी। नेक्स्ट देखिए आधेटा। आधेटा क्या होता है कि घर और शमशान तक यात्रा के बीच में चौराहे पर दिशा परिवर्तन किया जाता है, उसे कहते हैं आधेटा, ठीक है। अब देखिए मैंने भी ये चीज जो है वो पढ़ी है, कभी देखी नहीं है, ठीक है। तो आप भी बस एग्जाम के अकॉर्डिंग ही आपको सही करना है। आधेटा क्या होता है कि घर और शमशान तक यात्रा के बीच में चौराहे पर दिशा परिवर्तित की जाती है, उसे आधेटा कहते हैं।
सातरवाड़ा। सातरवाड़ा क्या होता है? जब तक मृतक की अंत्येष्टि क्रिया न हो तब तक पड़ोस में चूल्हा नहीं जलाया जाता है। यानी एक जो व्यक्ति है जिसकी मृत्यु हो चुकी है तो उसके परिवार में उस वक्त जो है वह चूल्हा नहीं जलेगा। लेकिन अब क्या होने लगा, इतने ज़्यादा रीति रिवाज में कोई भी नहीं बंद कर रह सकता है, ये पहले चलता था। लेकिन वर्तमान में जिसके यहाँ पर जो है मृत्यु हुई है किसी की, उस घर में तो नहीं चलता है, क्योंकि वहाँ का तो माहौल इस तरीके का हो ही नहीं पाता है, ठीक है। उन लोगों को तो बिल्कुल सुध बुध ही नहीं रहती है। लेकिन जो छोटे बालक होते हैं, बच्चे होते हैं उस घर के, तो जो पड़ोस के लोग होते हैं वह इनके यहाँ पर जो है वो खाना लाकर उनको खिलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ याद रखना है, अंत्येष्टि क्रिया जब तक नहीं होती है तब तक पड़ोस में भी चूल्हा नहीं जलाया जाता है, ठीक है। याद करने के दृष्टि से आपको यही ध्यान में रखना है। इसको क्या कहेंगे? सातरवाड़ा कहेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मोसर। मोसर शब्द आपने शायद नहीं सुना होगा, कुछ बच्चों ने जो है वो सुना होगा, सबने नहीं सुना होगा, लेकिन मृत्यु भोज जो है यह सभी ने सुना है कि मृत्यु पर किया जाने वाला भोज, जिसे कि सरकार जो है उसने भी बिल्कुल कह दिया है कि मृत्यु भोज जो है वो बंद किया जाना चाहिए, ठीक है। मृत्यु भोज सही नहीं है और मृत्यु पर भोज के लिए आमंत्रित करना ही मोसर कहलाता है। सरकार ने ये क्यों बंद किया है, इसका भी एक रीजन है। क्या होता है कि एक तो उस परिवार का जो है एक व्यक्ति जो है वह चला गया है, सबसे बड़ा दुख तो यही है, ठीक है। और फिर उसे समाज के लिए उसे सभी को आमंत्रित करके जो है वह भोजन करवाना है। इस तरीके से व्यक्ति जो है वह हर तरीके से टूटा हुआ ही रहता है और भी ज्यादा बुरी तरह से कमजोर हो जाता है। लेकिन आज भी आज भी ये चीज जो है वह प्रचलन में है। लोग जो हैं इसको बहुत करते हैं और ये सोचिए कि मुझे भी ये चीज जो है वो सही नहीं लगती है कि एक तो व्यक्ति जो है इस घर से चला गया है, इस परिवार से चला गया है और ऊपर से जो है वह सभी को आमंत्रित करके जो है वह भोजन करवाया जा रहा है, जिसमें जो मिठाई है वह भी शामिल की जाती है, आपने भी देखा होगा। तो उस मिठाई को खाने वाले जो हैं वो सभी जो है वो प्रसन्न ही होते हैं, जबकि उस परिवार में तो एक दुख का माहौल बना हुआ है। तो ये एक तरीके से बहुत गलत है। दूसरा कारण ये भी है गलत होने का कि किसी की बिल्कुल भी उसके पास इतना धन नहीं है, मान लीजिए कोई बहुत गरीब है, लेकिन समाज उसे ये कह रहा है कि सभी गांव वालों को भोजन कराना है। अब उसके पास कुछ नहीं था, मान लीजिए उसका बेटा जो है वही मृत्यु को प्राप्त हो गया है। तो अब उसके यहाँ पर करता धरता ही नहीं रहा है तो इस भोज्य का खर्च जो है वह स्वयं कैसे उठाएगा? तो कई लोग तो इसके लिए जो बहुत गरीब होते हैं वह इसके लिए जो है कर्ज भी लेते हैं। तो एक तरीके से ये क्या होता है, बहुत गलत ही काम होता है। तो ये रीति रिवाज जो है वो पहले से चला आ रहा है, लेकिन इसको वर्तमान में पूरी तरीके से सभी को कोशिश करके जो है इसको बंद किया जाना चाहिए। नेक्स्ट देखिए श्राद्ध। श्राद्ध जो कि मैंने आपको पढ़ाया था त्योहारों में कि श्राद्ध आश्विन माह में मनाया जाता है और जिस तिथि को व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसी दिन जो है आश्विन माह में किया जाता है श्राद्ध, ठीक है। और श्राद्ध के वक्त जो है ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है और जिस व्यक्ति की मृत्यु हुई थी उनका मनपसंद भोजन जो है कौवों को खिलाया जाता है। तो ऐसा सोचते हैं कि व्यक्ति की जो मृत्यु हुई है उसका मनपसंद भोजन यदि कौवों को खिलाया जाए और कौवे जो है वो बड़ी चाव से उसे पूरा खा लें तो ऐसा माना जाता है कि उस व्यक्ति ने ही खा लिया है, ठीक है। तो ये होता है श्राद्ध। मैंने आपको पहले बता ही दिया था आश्विन माह में मनाया जाता है श्राद्ध और इन दिनों में कोई भी मांगलिक कार्य जो है वह नहीं किए जाते हैं। कई लोग तो हैं जो कोई भी नया वस्त्र जो है वह भी नहीं खरीदते हैं। तो यहाँ पर हमने जन्म संबंधी रीति रिवाज, विवाह संबंधी रीति रिवाज और मृत्यु संबंधी रीति रिवाज जो है वो कंप्लीट पढ़ लिए हैं। आपको बिल्कुल भी यहाँ परेशानी नहीं होगी। कुछ ही वर्ड ऐसे हैं जो आपने नहीं सुने हैं, उनको आप पढ़िएगा, एक बार जो है पढ़ के और लिख कर देखिएगा कि ये क्या है। और इनको याद करने का आसान तरीका यही है कि आप लोग अपने साथ में जो भी हैं आपके भाई बहन हैं, चाहे आपके जो बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, उनसे आप अगर इन चीज़ों को बात करेंगे, बोलेंगे, तो ये चीज़ें जो वो आपको जीवन भर याद रहेगी। ऐसा नहीं है एग्जाम के लिए ही याद रखेंगे, हमेशा याद रखेंगे। क्यों? सभी चीज़ें जो हैं वो आनी चाहिए और सभी चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप इनको बार-बार पढ़िएगा और जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं इनको अपने आसपास जो है वो देखने की कोशिश करें, जिससे ये चीज़ें और भी आसान हो जाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.